नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कुशामभी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी ड्रामा को इन राखी सावंथ मुश्किलों में घिरी दिखाई दे रही है खबर ये है कि राखी सावंथ को पुलिस ने हिरासत में लिया है जी हाँ बीते दिनों चर्चा में रही अभिनेत्री शरलिन चोपडा की शिकायत के बाद उन्हें हिरासत में लिया है राखी और शरलिन एक दूसरे पर जम कर कीचर उचाल रही है बता दे कुछ वक्त पहले शरलिन चोपडा ने राखी सावंथ के खिलाव मुंबई पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी वही अब पुलिस ने मामले में एक्शन लेते हुए राखी को हिरासत में लिया है देखिए हमारी खास रिपोर्ट में मुंबई पुलिस का कहना है कि शरलिन चोपडा की शिकायत पर राखी सावंथ के खिलाब IPC और IT Act की कई धाराओं के तहट प्राथ में की दर्ज की गई है शिकायत करता का आरोप है कि उसने एक प्रेस कॉन्फरेंस के दौराण चोपडा का एक प्राइवेट वीडियो और उनके गलत भाशा का इस्तमाल किया था हालंकि इस मामले पर राखी का बयान भी सामने आया था राखी का कहना था कि उन्हें ये कहते हुए बहुत दुख हो रहा है कि शरलीन पर ट्रिप्टिक करने से उनके लाइफ में उथल पुथर मच गई है शरलीन की वज़े से उनके बॉइफरेंड ने भी उनसे सवाल किया था क्या शरलीन जो कह रही है उनमें कोई सच्चाई है क्या सच में मेरे पास दस बॉइफरेंड है टीवी आदाकारा राखी सावन की पारवारिक जुन्दिकी काफे लंबे वक्त से नीडिया में च्छाई हुई है आदिल खान से हुई उनकी शादी और इस पर मचे बवाल के बारे में तो आप जानते ही है यह मामला बहुत ही मुश्कल से निपट पाया था जिसमें देश भर की लोगों को शामिल होना पड़ा इसके बाद अब राखी सावन की प्रेगनेंसी चर्चा में है जन दिनों राखी सावन की शादी चर्चा में थी उसी दोरान राखी सावन की प्रेगनेंसी को लेकर चर्चाओं का बाजार भी गर्म हो गया है राखी ने मीडिया से तो इस बारे में बात करने से मरा कर दिया था लेकिन उन्हों ने अपने एक करीबी दोस को बताया कि वो प्रेगनेंट है या नहीं आदाकारा राखी सामत ने अपने एक दोस से बार्ट करते हुए बताया कि वो थोड़े वक्त पहले प्रेगनेंट थी लेकिन उनका बच्चा पेट में ही मर गया राखी सावंत ने इस बात पर पक्की मोहर लगाई है कि मिस्गैरिज की वज़े से उनका बच्चा मरा है जसकारण से वो काफी दुखी है राखी सावंत और आदल खान ने जुलाई महीने में शादी रचाई थी ऐसे ही देश दुनिया की तवाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार